Hey my lovely viewers, welcome to Tadka with Style and very happy Rakshabandhan to all of you. और कल है राखी और अगर अभी तक आपने डिसाइड नहीं किया है कि कोई स्वीट घर पर बनानी है कि नहीं, तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इंस्टेंट गुलाब जामुन। जी हाँ, वो भी बिना मैदा बिना मावा के। कैसे, तो इसी रेसिपी में आप देखने वाले हैं। और ये रेसिपी शुरू करें उससे पहले सुबह जो हमने अपलोड करी थी इंस्टेंट बेसन barfi, वो भी पाँच मिनट में बिना बेसन को सेके, तो ज़रूर से उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिएगा। So let's start the recipe. Rakhi special में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सूजी के इंस्टेंट गुलाब जामुन। उसके लिए सबसे पहले हमें बनानी है चाशनी। अब चाशनी कैसे बनानी है, हमें लेना है दो कप शक्कर और दो ही कप पानी। तो बराबर मात्रा में आपको दोनों चीज़ें लेनी है और याद इतना रखना है कि इसे एक तार की नहीं बनानी है, बस जैसे ही शुगर इसमें डिजोल्व हो लगभग पाँच मिनट आप इसे पकाइए। अब इस चाशनी में डाली है दो से तीन इलायची फ्लेवर के लिए और साथ ही थोड़ा सा फूड कलर, ताकि जो हमारे गुलाब जामुन है वो एकदम हलवाई स्टाइल लगेंगे। तो देखिए इस तरह हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं और अब लगाएंगे हमारे इंस्टेंट मिठाई का यानी गुलाब जामुन का डो। तो उसके लिए हमने एक पैन में एक चम्मच घी डाला है, तो छोटा चम्मच जो खाने का होता है उतना ही आपको डालना है। और अब इसमें डालेंगे आधा किलो उबला हुआ दूध। जी हाँ, बॉयल्ड दूध है, उसको दोबारा से हमें इसमें गर्म करना है और जैसे ही इसमें उबाल आएगा तो हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम सूजी धीरे धीरे मिक्स करेंगे। तो याद रखिएगा आधा किलो दूध, डेढ़ सौ ग्राम सूजी और ये बन जाएगा परफेक्ट आपका गुलाब जामुन का डो। साथ ही इसे और भी ज़्यादा यमी बनाने के लिए हम डालेंगे एक चम्मच भरकर मिल्क पाउडर और थोड़ी सी powdered sugar. Medium low flame पर तब तक पकाएंगे जब तक ये पैन ना छोड़ दे। और फिर अब इसमें मिलाएंगे सिर्फ एक चम्मच मैदा। तो मैदे से इसको बाइंडिंग मिलेगी, तो थोड़ा सा घी और मैदा डालकर इस डो को अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे, स्मूथ कर लेंगे, ताकि ये जो हमारा क्रैकलेस सूजी के गुलाब जामुन का डो है, देखिए कितना सॉफ्ट ये लग रहा है। तो चलिए फटाफट से इसके बॉल्स बना लेते हैं और आपको बताते हैं कि कितना अमेजिंग ये इंस्टेंट मिठाई राखी पर आपको तारीफें देने वाली है। तो देखिए बिल्कुल भी क्रैक्स इसमें नहीं दिखाई देंगे और जो चाहे आप इसका शेप दे सकते हैं, इस तरह लंबे बना सकते हैं, नहीं तो गोल गोल गुलाब जामुन बना सकते हैं। सारी बॉल्स हमने तैयार कर ली हैं और अब इन्हें करेंगे घी में फ्राई। तो देखिए अच्छे से घी हमने गरम कर लिया है, पर अब फ्राई जब हमें करना है मीडियम लो फ्लेम पर लगातार हिलाते हुए इन्हें बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। हमारे गुलाब जामुन को इस तरह चम्मच को घुमाते हुए आपको फ्राई करना है। सो फ्रेंड्स, राखी हो या कोई भी त्यौहार, बाहर की मिठाइयाँ फेस्टिव टाइम में स्पेशली बिल्कुल भी लेना हाइजीनिक नहीं होती, क्योंकि वो जैसे तैसा मावा उसमें इस्तेमाल करते हैं और घर पर यदि आप अपने भाइयों के लिए स्वादिष्ट मिठाई बनाते हैं तो उसकी तो बात ही कुछ और होती है। सो गुलाब जामुन हमारे फ्राई हो गए, अब इन्हें हम चाशनी में डिप करेंगे। तो देखिए कितने क्रैकलेस ये लग रहे हैं। और चाशनी जब हम इसे डिप करें तो ल्यूकवार्म होनी चाहिए, अगर ठंडी हो गई तो थोड़ी सी गर्म कर लीजिए और डिप करके इन्हें कम से कम बीस से पच्चीस मिनट आप रख दीजिए और तैयार आपकी ये इंस्टेंट मिठाई फॉर राखी। तो देखिए कितने टेम्पटिंग ये गुलाब जामुन लग रहे हैं। तो इसी तरह आप भी बनाइएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो मिलेंगे फिर यहीं Tadka With Style पर। टिल then खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा लाइफ is beautiful.